Hello and welcome to my channel. आज हम देख रहे हैं Gemini यानी मिथुन राशि के लिए अप्रैल 2023 में आप लोगों की लव लाइफ कैसे रहेगी, इसी को लेकर रीडिंग रीडिंग है और गर्ल्स बॉय सभी के लिए रीडिंग होगी। जो सिंगल है, मैरिड कपल्स हैं या आप अगर किसी रिलेशनशिप में हैं तो आप सभी के लिए यहाँ रीडिंग और मैसेजेस होंगे। यहाँ मैं कार्ड शफल कर रही हूँ और देखते हैं Gemini आपके लिए क्या मैसेजेस हैं अप्रैल मंथ के लिए। आए हैं आपके लिए और काफ़ी कुछ मैसेजेस हैं। फर्स्ट अगर टैरो डेक के साथ स्टार्ट करें आपके लिए रीडिंग, तो यहाँ आपके लिए कार्ड आया है फोर ऑफ कॉइन्स का। आप में से कुछ लोग टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन के साथ रिलेशनशिप में हैं, यानी वृषभ राशि, मकर राशि, कन्या राशि के आपके पार्टनर हैं। और यहाँ ऐसा दिख रहा है कि आपके जो ये पार्टनर हैं ये काफ़ी इंट्रोवर्ट हो सकते हैं, बातें सामने से सीधे तौर पे नहीं बोलते और दिल की फीलिंग्स को शेयर नहीं करते आपके साथ ज़्यादा, इस तरह के हो सकते हैं। और अगर आप एक सिंगल पर्सन है तो ऐसे एक पर्सन से मिल सकते हैं जो नाइन टू फाइव जॉब करने वाले हो सकते हैं, बैंकिंग में काम, बैंकिंग सेक्टर में या फाइनेंस से जुड़ा काम करने वाले ये हो सकते हैं। पर ये चीज़ें होल्ड करके रखते हैं, खुल के नहीं बताते, इस तरह से कि ये पर्सन हो सकते हैं। इन्हें बहुत देर लगती है अपनी फीलिंग्स, इमोशंस लोगों के साथ शेयर करने में, इस तरह से आप इन्हें जान सकते हैं। और नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है थ्री ऑफ सॉर्ड्स का। आप में से कुछ लोग Gemini, लिब्रा, एक्वेरियस के साथ रिलेशनशिप में हैं या थे थे इसीलिए कह रही हूँ क्योंकि यहाँ पे थ्री ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड ही बता रहा है कि कुछ लोगों ने अभी हार्ट ब्रेक जैसा देखा है, दिल ही टूट गया आपका, कुछ किसी पर्सन ने आपको चीटिंग और ऐसा कुछ किया है आपके साथ कि कुछ लोग सेपरेट हुए हैं, ब्रेकअप से गुजर रहे हैं, कुछ लोगों के बीच में थर्ड पार्टी है और ये चीज़ आपकी लाइफ में बहुत बड़ा मैटर है अभी। और इस वजह से आप बिल्कुल भी फोकस नहीं है अपने आप पे, बहुत दुख परेशानी आपने उठाई है, बहुत निराशा भरा समय आपने देखा है, इस तरह का यहाँ दिख रहा है। और यहाँ नेक्स्ट कार्ड पर आपके लिए बहुत अच्छा आया है क्वीन ऑफ सॉर्ड्स का। तो कुछ लोगों के लिए एक नया प्रपोजल आ सकता है, ये मैरिज प्रपोजल हो सकता है, कुछ लोगों के लिए एक फ्रेंडशिप हो सकती है और कुछ लोगों के लिए एक ये जनरल कनेक्शन भी हो सकता है, पर ये एयर साइन से होगा आपका कनेक्शन, यानी ये हो सकते हैं Gemini, लिब्रा, एक्वेरियस। और ये काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड, साफ तरीके से बात करने वाले और सच्चाई पसंद इंसान हो सकते हैं और ये बहुत अपनी फीलिंग्स को बहुत जल्दी शेयर करने वाले क्विक पर्सन हो सकते हैं और लीडरशिप स्किल्स इनमें हो सकती है, बहुत अच्छी पोजीशन पे हैं अपने करियर में, इस तरह से आप इन्हें जान सकते हैं और बहुत ही खूबसूरत हैं और लॉयल भी हैं ये। यहाँ डॉग स्पिरिट आप देख रहे हैं तो ये पर्सन ट्रस्टवर्दी हैं, यानी इनके ऊपर आप भरोसा कर सकते हैं, इस तरह के पर्सन हैं, पर इन्हें साफ साफ तौर पर अपनी बातें बता देना पसंद है, इस तरह के ये हैं और इनसे आपका कनेक्शन बन सकता है और कुछ लोगों के लिए ऑलरेडी आप इनके साथ कनेक्टेड हैं। वहीं नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है प्रिंसेस ऑफ कप्स का। तो कुछ लोगों के लिए वाटर साइन की तरफ से भी एक लव प्रपोजल आ रहा है आपके लिए और ये फ्रेंडशिप से ज़्यादा यहाँ आपके लिए एक लव प्रपोजल लग रहा है क्योंकि कप ऑफर हो रहा है आपको। तो कोई इंसान है जो आपको बहुत ही दिल ही दिल में चाह रहा है और बहुत ट्रू इमोशंस हैं इनके, ट्रू फीलिंग्स है, यहाँ ट्रू लव वाली फीलिंग्स इनकी दिख रही है और इनकी डिज़ायर है आप, इस तरह का कोई पर्सन है और ये कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस हो सकते हैं, कर्क, मीन और वृश्चिक राशि के हो सकते हैं और ये बहुत डेस्परेट है आपको लेकर, इस तरह की एनर्जीज हैं, यंगर लुकिंग और बहुत ही खूबसूरत पर्सन होने के साथ साथ ये बहुत इमोशनल है, इस तरह से आप इन्हें जान सकते हैं। वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है नाइन ऑफ कप्स का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप जो भी मैनिफेस्ट कर रहे हैं अपनी लाइफ में, जो भी आप चाहते हैं वो आपके लिए पूरा हो सकता है इस मंथ में, पर उसके लिए सिर्फ आपको एक स्टेप लेना होगा क्योंकि नाइन की एनर्जी बता रही है कि सिर्फ आपके एक एफर्ट से ही बहुत कुछ चेंज हो सकता है आपकी लाइफ में। जैसा आप चाहते हैं वैसा आपके लिए हो पाएगा। यूनिवर्स आपको मौका दे रहा है कि आप छोटे से एफर्ट से ही अपने लिए सब कुछ पॉसिबल करवा लें, ऐसी एनर्जीज है यहाँ। और नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है द हर्मिट का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि कुछ कपल्स के बीच में अभी ऑन ऑफ सिचुएशन है या आपके पार्टनर जो है वो हर्मिट मोड पे हैं, यानी अभी उन्होंने कुछ ऐसा किया है कि वो अपनी आत्मचिंतन या आत्मदर्शन की तरफ हैं, इंट्रोस्पेक्शन मोड पे हैं, वो अपनी गलतियों पे कुछ हो सकता है शर्मिंदा हो या उन्होंने जो कुछ किया है आपके साथ उसके बारे में वो फिर से सोचते हुए दिख रहे हैं यहाँ। और ये एक विजडम उनके अंदर ज़रूर इस मंथ में आप देखेंगे कि उनको एक समझदारी भरे इंसान के तौर पे आप बिहेव करते हुए देखेंगे। और कुछ लोग वर्गों के साथ कनेक्शन में हैं या इस मंथ में आप एक वर्गों से कनेक्ट हो सकते हैं, ऐसा भी दिख रहा है। और ये अपनी एज से काफ़ी मेच्योर हैं, बहुत समझदार हैं, वाइस हैं। और कुछ लोगों के लिए जैसा मैंने कहा कि आपके पार्टनर अभी हर्मिट मोड पे हैं तो वो सोच समझ के सही डिसीजन लें, इसके काफ़ी चांस है क्योंकि हर्मिट मोड पे जाने के बाद वो एक मेच्योरिटी का लेवल उनका बढ़ने वाला है इस मंथ में। ऐसे समझदारी भरे डिसीजंस वो इस मंथ में कर सकते हैं आपको लेकर। वहीं आपके लिए the wisdom of hidden realm oracle deck से कार्ड आया है द मेटल किंग का। यहाँ डिसिप्लिन और बाउंड्रीज, जी यहाँ ऐसा लग रहा है कि जैसा इन्होंने मास्क लगाया है मेटल किंग ने, तो कोई पर्सन है जो दिल ही दिल में आपको चाहता है पर वो आपके सामने नहीं आना चाहते खुल के, शायद वो बहुत हद तक अपने आप को सीमाओं में बांधे रखते हैं, बहुत ज़्यादा खुल के आपके साथ फी, फीलिंग शेयर नहीं करते, और इसी तरह के ये हैं। और यहाँ थर्टी सेवन नंबर है, थ्री प्लस सेवन टेन होता है, तो इनको आपके साथ कंप्लीशन फील होता है, पर ये अभी टाइम देना चाहते हैं। इन्होंने अपने आप को लिमिट्स में बांधा हुआ है और ये खुल के आपके सामने नहीं आना चाहते। इस तरह के किसी पर्सन का यहाँ हिडन लव भी दिख रहा है आपके लिए। वहीं नेक्स्ट कार्ड आया है the sun dancers, joyful activity, celebration of life और अबंडेंस। जी आपके लिए बहुत सारा पैसा, प्रॉस्पेरिटी लिखी हुई है इस मंथ में, अप्रैल के मंथ में। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप लाइफ को बहुत सेलिब्रेट करेंगे, कुछ बड़ी खुशखबरी हो सकती है जिसकी वजह से आप बहुत अपने आप को फुलफिल फील करेंगे। कोई बड़ा सक्सेस मोमेंट आपके लिए आ सकता है, कोई बड़ा अचीवमेंट आप इस मंथ में करेंगे। कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि आप अपने कैरियर में एक नया जॉब पाएँ या जैसा आप चाह रहे थे वैसा कुछ आपके लिए होने वाला है और ये चीज़ आपको बहुत अंदर से खुशी देगा। ऐसा कुछ आपके लिए बड़ा खुशखबरी का मौका आ रहा है इस मंथ में। और नेक्स्ट कार्ड भी बहुत अच्छा आया है आपके लिए, द डायमंड ड्रीमर का, मटीरियल वेल्थ ट्रू प्रोस्पेरिटी। जी अबंडेंस आपके लिए लिखा हुआ है, पैसा आपके लिए काफ़ी आ रहा है और यहाँ आप बहुत सक्सेस अचीव करेंगे अपने कैरियर में और वेल्थ आपके लिए आ रही है। और वहीं आपके लिए लग्जरी लाइफस्टाइल आप अपने लिए देखेंगे, इस तरह का आपके लिए लग रहा है इस मंथ में। पैसे की तरफ से आपके लिए बहुत प्रॉस्पेरिटी इस मंथ में लिखी हुई है। ऐसा लग रहा है कि मनी इश्यूज आपके काफ़ी हद तक बहुत फेवरेबल रहेंगे आपके लिए। और नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है हॉक प्रिंस का, स्पिरिट कम्युनिकेशन और पेइंग अटेंशन के कीवर्ड हैं और नंबर इलेवन आया है। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि आपको यूनिवर्स काफ़ी कुछ मैसेजेस इस मंथ में देगा, स्पेशली ट्विन फ्लेम जर्नी में अगर आप हैं, जैसा नंबर इलेवन आया है तो आप अपने ट्विन फ्लेम के बहुत नज़दीक हैं। कुछ लोग ऑलरेडी इस जर्नी में हैं तो आपको कुछ मैसेजेस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट मैसेजेस इस मंथ में दिए जाएंगे और उनको आपको समझने की कोशिश करनी है, उनको इग्नोर नहीं करना है। ऐसा भी यहाँ आपके लिए गाइडेंस आई है। और नेक्स्ट कार्ड आया है द चेस क्वीन का और यहाँ थर्टी नंबर है, तो आप चेस क्वीन से भी जुड़ सकते हैं। ये बहुत इंटेलिजेंट और बहुत समझदार होने के साथ साथ इंट्रोवर्ट हैं और ये थर्टी इयर्स के हो सकते हैं कुछ लोगों के लिए, इस तरह का भी लग रहा है। और नेक्स्ट कार्ड आया है द फायर प्रिंस का, तो आपके लिए फायर प्रिंस भी आ रहे हैं और ये फायर साइन हो सकते हैं, एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष राशि, सिंह राशि और धनु राशि के आपके पार्टनर हैं या इस मंथ में बन सकते हैं। और ये बहुत यंगर लुकिंग होंगे और ऑप्टिमिज्म और अग्रेशन के यहाँ कीवर्ड्स हैं, तो ये बहुत हद तक इनमें एनर्जी बहुत है, ये बहुत लाइफ को लेकर बहुत पॉजिटिवली सोचने वाले सकारात्मक इंसान हैं। पर वहीं ये गलत चीज़ों का बहुत अग्रेशन ये बता रहा है कि इनके अंदर गलत चीज़ों को लेकर गुस्सा भी है, यानी ये बहुत गलत चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर पाते, इस तरह के ये पर्सन हैं और फायरी एनर्जी है इनके अंदर, इस तरह से आप इन्हें जान सकते हैं। और यहाँ अगर हम देखें तो ओशो जैन कार्ड से आपके लिए आया है फर्स्ट ट्रस्ट का कार्ड है। तो आप यूनिवर्स के डिवाइन प्लान को ट्रस्ट करें और अपने आप को सरेंडर करें गॉड को। जो भी कुछ आपके लिए हो रहा है वो आपकी बेहतरी के लिए है, इस चीज़ को आप हमेशा ध्यान रखें। और नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है अंडरस्टैंडिंग का। तो यहाँ आपके और आपके पार्टनर के बीच में अगर दूरियाँ थी या अभी तक हैं आपके बीच में दूरियाँ ऑन ऑफ सिचुएशन है या कोई भी आपकी परेशानी है, तो यहाँ इस मंथ में ऐसा कुछ होगा कि अब आपके बीच में अंडरस्टैंडिंग बढ़ने वाली है। आप एक दूसरे को समझ पाएंगे, फिर से कनेक्ट हो पाएंगे और ये दूरियां आपके लिए बहुत जल्द खत्म होगी। जैसा नेक्स्ट कार्ड भी आपके लिए आया है फ्रेंडलीनेस का। तो आप अपने पार्टनर के साथ एक फ्रेंडली बिहेव उनका देखेंगे। इस मंथ में मैच्योरिटी लेवल जैसा उनका बढ़ रहा है। यहाँ हर्मिट कार्ड भी आया था और यहाँ फ्रेंडलीनेस है, तो आप और आपके पार्टनर के बीच में काफ़ी हद तक एक रिश्ता बैलेंस होता हुआ दिख रहा है। और कुछ लोगों के लिए अच्छे नए फ्रेंड्स भी इस मंथ में मिल सकते हैं जो लाइफ लॉन्ग फ्रेंड्स होने वाले हैं आपके लिए, और ये बहुत सपोर्टिव पर्सन होंगे जिनके साथ आप इस मंथ में कनेक्ट हो सकते हैं, ऐसा भी दिख रहा है। तो कुछ नए अच्छे फ्रेंड्स सभी Gemini को मिल रहे हैं इस मंथ में, ऐसा दिख रहा है। और वही हम देख रहे हैं जो पर्सन आपसे जुड़ सकते हैं उनके इनिशियल्स, जो साइन और आपके पार्टनर की तरफ से मैसेज। एच नाम से हो सकता है कुछ लोगों के पर्सन, जेड नाम से हो सकते हैं, एफ नाम से भी आपके पार्टनर हो सकते हैं, एक्स कुछ लोगों के एक्स बैक हो सकते हैं, एल और डी ये उनके इनिशियल्स हैं। और जो साइन अगर हम देखें, लीब्रा हो सकते हैं कुछ लोगों के पार्टनर, तुला राशि के हैं, पाइसिस मीन राशि के, कुछ लोगों के पार्टनर टॉरस हैं वृषभ राशि के, और एक्वेरियस भी आपके पार्टनर हो सकते हैं यानी कुंभ राशि के। आपके पार्टनर की तरफ से आपको क्या मैसेज होगा इस मंथ के लिए? You have no idea how fast my heart beats when I see you. जी, जब भी वो आपके आपको देखते हैं उनका दिल बहुत ज़ोर से धड़कता है, ऐसा उनकी तरफ से मैसेज है। My life is incomplete without you, आपके बिना उनका जीवन अधूरा है, ऐसा मैसेज है। और I never leave you alone, वो आपको कभी अकेला नहीं छोड़ेंगे, ऐसा भी मैसेज है। और यहाँ it's like a magnet is attracting me to you, I love you. जी, उन्हें ऐसा लगता है कि आपके बीच में एक मैग्नेटिक कनेक्शन है, वो बहुत चाहते हैं आपको, ऐसा भी मैसेज है। In my life your sweet love lifts me up and give me happiness and peace. जी, आपका प्यार उन्हें बहुत खुशी और शांति देता है, ऐसा मैसेज है। तो आप लोगों के लिए यही मैसेजेस है और यही रीडिंग थी। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. Have a happy month Gemini.